तेज रप्तार ने चलक पर जा रही एक महिला को रौन दिया हाथ से महिला की मौके पर ही मौत हो गई लेकिन इस दुरखटना में महिला के साथ एक तीन साल का मासूम भी था जो बिलकुल सुरक्षित है घटना बलदेव गढ़ थाने के बमहौरी तिराहे की है जहां घुवारा से दिली जा रही बस जब इस कस्बे से गुजरी तो भीड भाड वाले इलाके में भी बस चालक ने अपनी गती को धीमा नहीं किया इसी बीच 28 वर्षिय शान्ती बाई कुश्वाह को तेज गती से जा रही बसने तक कर मार दी घटना में शान्ती बाई सड़क पर अचेत होकर गिर पड़ी और कुछ ही देर में उसने दम तोड़ दिया बतादे कि शान्ती बाई अपने तीन वर्षिय बच्चे के साथ सबजी लेने के लिए निकली थी इस हाथसे में म्रतिका का बच्चा पूरी तरह से सुरक्षित बच गया है जबकि शान्ती बाई की दर्दनाग मौत हो गई घटना की खबर जंगल में आग की तरह फैल गई और म्रतक महिला के परिजनों ने बस में तोड़ फोड़ करना शुरू कर दिया कुछी देर में सैक्रों की भीड घटना इस थल पर एकट्टी हो गई मामले की सूचना मिलते ही पुलिस भी मौके पर पहुँच गई और स्थिती को नियंतरण में लिया निजब बंदेल खंड के लिए टीकमगड से विकास राई की रिपोर्ट